हाल ही में हुए पाँच राज्यों के चुनाव में कांग्रेस को हार का सामना करना पड़ा। इसके बाद कांग्रेस हाईकमान ने आगामी विधानसभा चुनाव को देखते हुए हिमाचल कांग्रेस में भी कई बड़े बदलाव किए। ऐसे में अब राजस्थान के उदयपुर में कांग्रेस का सबसे बड़ा चिंतन शिविर चल रहा है। कांग्रेस का मुख्य उद्देश्य ये है कि सभी पार्टी नेताओं और कार्यकर्ताओं को एक साथ लेकर चले। इस चिंतन शिविर में हिमाचल कांग्रेस के दिग्गज नेता एक मंच पर नजर आए। साफ है कि चिंतन शिविर से कांग्रेस का ये संदेश देने का प्रयास किया जा रहा है कि पार्टी एकजुट है और आगामी विधानसभा चुनाव में भी पार्टी एकजुटता के साथ मैदान पर उतरेगी और सरकार बनाएगी। आपको बता दें, उदयपुर में तीन दिन तक कांग्रेस का चिंतन शिविर चलेगा। कांग्रेस के चिंतन शिविर के लिए विभिन्न मुद्दों पर बनी छह समितियों की बैठक होगी, जो कि अलग-अलग बंद कमरों में होगी। इन छह समितियों में राजनीतिक प्रस्ताव, आर्थिक प्रस्ताव, किसानों के मुद्दे, सामाजिक न्याय, संगठन की मजबूती, युवा सशक्तिकरण जैसे थीमों पर चर्चा होगी। चौदह मई को पूरे दिन कुल मिलाकर समितियों का अपना अपना मंथन चलेगा। इन मंथनों के आधार पर सभी समितियां अपनी रिपोर्ट तैयार करेंगी। शिविर के आखिरी दिन सुबह छह समितियों के संयोजक अपने अपने प्रस्ताव पर आधारित रिपोर्ट कांग्रेस अध्यक्ष को सौंपेंगे। उसके बाद इन प्रस्ताव पर कांग्रेस वर्किंग कमेटी की मुहर लगेगी। सीडब्ल्यूसी के समापन सत्र में इन प्रस्तावों को अपनाने का ऐलान होगा। कांग्रेस नेताओं को चिंतन शिविर में लिए गए प्रस्तावों पर आधारित नव संकल्पों का संदेश देगी। आपको बता दें कि झीलों की नगरी उदयपुर में कांग्रेस का तीन दिवसीय चिंतन शिविर में कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी, राहुल गांधी समेत देश भर के करीब 400 बड़े नेता शामिल हुए हैं। कांगड़ा जिले से कांग्रेस के दो राष्ट्रीय सचिव सुधीर शर्मा और आर एस बाली ने भी उदयपुर में हो रहे नव संकल्प शिविर में भाग लिया। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश कांग्रेस के भी कई पदाधिकारी शिविर में मौजूद रहे। लेकिन चर्चा इन दोनों की इसलिए है क्योंकि एक फोटो जिसमें मुकेश अग्निहोत्री और राजेश धर्माणी के साथ दोनों खड़े नजर आ रहे हैं। सभी ब्राह्मण चेहरे हैं और हिमाचल प्रदेश से हैं। आर एस बाली और सुधीर शर्मा का समीकरण यहाँ कांग्रेस के लिए महत्वपूर्ण है। या कहें कि कांगड़ा जिले में कांग्रेस के लिए लाइफलाइन से कम नहीं है। कांगड़ा में अगर ये कॉम्बिनेशन पार्टी बना लेती है तो दूसरे बहुत से खराब समीकरण खुद ही सही हो सकते हैं। हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस पार्टी साझा मंच लेकर चुनाव प्रचार में जाने वाली है और बिना मुख्यमंत्री के चेहरे से। इसका मतलब है कांग्रेस पार्टी प्रचार में रहेगी, जो कि कई नेताओं का बरसों से एक दूसरे के साथ शीत युद्ध की चपेट में रहे। साझा मंच के माध्यम से कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस पार्टी चुनावी टक्कर देने में तो सफल हो सकती है।